Hello everyone, my name is Rahul. तो ICICI bank में इंडक्शन प्रोग्राम में क्या होता है? तो जनरली ये जो इंडक्शन प्रोग्राम होता है वो आपके बैंक को ज्वाइन करने से पहले होता है, या फिर आपकी आप जो भी रोल में असाइन हुए हैं उसकी ट्रेनिंग से ये पहले होता है। तो ये आपको तीन दिन का प्रोग्राम होता है। जनरली ये लोग वेडनेसडे को स्टार्ट करते हैं और तीन दिन चलता है, और ये सुबह नौ पंद्रह से स्टार्ट होता है और शाम के पाँच बजे तक ये चलता है। तो इसमें आपसे कुछ पूछा नहीं जाता है, आपसे कोई इंटरव्यू या कोई राउंड क्वेश्चंस कुछ नहीं होता है। इसमें बस वो लोग के पास पीपीटी होता है, वो लोग उसके बारे में आपको बताते हैं कि बैंक का पॉलिसीज़ क्या है, बैंक का हिस्ट्री क्या है, बैंक का कल्चर क्या है, इनका फाइनेंशियल्स क्या है, ये सब के बारे में बताते हैं। तो इसमें से वो लोग आपसे कुछ भी नहीं पूछेंगे। तो इसमें आप उससे क्वेश्चन पूछ सकते हैं, आपका मन में जो भी डाउट है वो लोग आपको आंसर करेंगे। तो इसमें आपको लर्निंग मैट्रिक्स होता है, इसमें मॉड्यूल्स होता है, जनरली फाइव मॉड्यूल्स होता है। तो आपको वो टेस्ट देना पड़ता है। ईच मॉड्यूल्स में ट्वेंटी, थर्टी या किसी में फोर्टी क्वेश्चंस भी रहते हैं। तो ये जो मॉड्यूल होते हैं इसमें आपको आंसर देने पड़ते हैं, इसका टेस्ट होता है। इसमें अनलिमिटेड अटेम्प्ट रहता है, इसमें आपको एट्टी परसेंट स्कोर करना ही पड़ता है, लेकिन अनलिमिटेड अटेम्प्ट रहता है, अनलिमिटेड टाइम रहता है। तो आप दो से तीन बार दोगे तो आपको आप खुद ही वो क्लियर कर लोगे। तो इसमें ऐसा कोई बड़ा बात नहीं है कि किसी का टेस्ट क्लियर नहीं हो रहा है, ऐसा कुछ, और क्लियर हो जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है इसमें। तो पहला दिन आपका जो ट्रेनिंग चलता है उसमें आप एक या दो मॉड्यूल कर पाओगे, क्योंकि टाइम नहीं बचता है। वो पीपीटी और सारी कंपनी के बारे में बताते हैं, इंट्रोडक्शन देते हैं, सीईओ के बारे में, बाकी सब कुछ के बारे में। और सेकेंड डे जो आपका होता है इंडक्शन में, वो पूरा आप मॉड्यूल ही करते हो। उसमें उसमें आप मॉड्यूल को देखते हो, उसके वीडियोस देखते हो, उसको पढ़ते हो, उसके बाद उसके आंसर्स दे देते हो। और ये आपका प्रोसेस एक दिन पूरा लग जाएगा इसमें, मतलब दो दिन में आपका दो मॉड्यूल ख़त्म हो गया। अब लास्ट डे बचा, मतलब तीसरा दिन। तीसरा दिन में क्या होता है कि आपका मॉड्यूल आप करते तो हो ही, अगर आपका मॉड्यूल किसी कारण से बच जाता है, आप एग्ज़ाम नहीं दे पाते हो, तो आप उसे बाद में भी कर सकते हो। इनफैक्ट आप ज्वाइनिंग होने के बाद भी आप टेस्ट दे सकते हो, विद इन अ वीक में वो लोग टाइम देते हैं। तो आप ज्वाइन हो गए बैंक में, आप बैंक में जाने लगे हो, उसके बाद भी आप मॉड्यूल कर सकते हो, ठीक है। तो ये टेस्ट को लेके आपको इतना सोचना नहीं है, इतना डाउट नहीं करना है, ये ईजी होता है, ये हो जाएगा। अनलिमिटेड अटैम्प्ट है, अनलिमिटेड टाइम है, लेकिन आपको एटी परसेंट करना होता है। अगर सेवेंटी परसेंट, सेवेंटी नाइन परसेंट है तो फिर आप आगे नहीं बढ़ पाओगे, तो उसको पूरा कंप्लीट करना पड़ता है। And the last day of induction, मतलब तीसरे दिन क्या होता है इंडक्शन में, तो तीसरे दिन में एक ट्रेनर आता है, वो आपको थोड़ा बहुत एक्स्ट्रा कुछ बताता है, जैसे कि ई ई के वाई सी के बारे में, ये सब के बारे में आपको बताता है। तो इसमें भी वो आपसे कुछ क्वेश्चन नहीं पूछेंगे, आपसे कोई आपके जो टेस्ट है, मॉड्यूल्स हैं, उसको भी लेकर कोई क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा, कुछ नहीं पूछा जाएगा। ये बस एक इंट्रैक्शन होता है। अगर आपको कोई डाउट है, आपको कुछ चीज़ें समझ में नहीं आए, कुछ पॉइंट्स पे कन्फ्यूज़न है, तो वो आप पूछ सकते हो। उसके लिए एक अलग से ट्रेनर आता है, वो ज़्यादा देर नहीं, आपका फर्स्ट हाफ में वो करके चला जाएगा। सेकेंड हाफ फिर आपका जो पहले इंडक्शन चलता था, वो जो इंडक्शन ले रहा होगा उसके साथ ही आपका इंडक्शन रहता है।
तो फर्स्ट हाफ में कंप्लीट हो जाएगा आपका ट्रेनिंग और सेकेंड हाफ में आप फिर मॉड्यूल ही करोगे, क्योंकि आपका मॉड्यूल शायद बच गया होगा, किसी कारण से नेटवर्क नहीं है या कुछ भी, तो आप कर सकते हो। और आप मॉड्यूल को बाद में भी कर सकते हो। आपका इंडक्शन अभी चल रहा है, आपको अभी नहीं देना है, आप सिर्फ अभी वीडियोस देख लो। बाद में इंडक्शन ख़त्म होने के बाद आप शाम को जैसे पाँच बजे आपका ख़त्म होता है इंडक्शन, आप छः सात आठ बजे कभी भी दे सकते हो। आपका फ़ोन में एप्लीकेशन रहता है, उसमें मॉड्यूल रहता है, उसमें आप लॉगिन करोगे अपने आईडी पासवर्ड से, तो फिर वो आपका मॉड्यूल खुल जाएगा, ओपन हो जाएगा और आप वहाँ से भी मॉड्यूल कंप्लीट कर सकते हैं। तो ये होता है इंडक्शन प्रोग्राम में। और इंडक्शन प्रोग्राम में अगर आप सीनियर ऑफिसर के लिए हायर हुए हो तो ज़रूरी नहीं है कि सारे सीनियर ऑफिसर के पोस्ट के लिए जो हायर हुए होंगे वही लोग होंगे। इसमें सारे लोग होते हैं, जैसे फ़ोन बैंकिंग ऑफिसर भी इस इंडक्शन में रहता है, फिर आपका रिलेशनशिप मैनेजर भी हो सकता है इस इंडक्शन में हो, फिर सीनियर ऑफिसर, ब्रांच बैंकिंग, कोई भी डिपार्टमेंट का लोग सारे इंडक्शन में रहते हैं, क्योंकि इंडक्शन है, कंपनी के बारे में जानना है तो सभी को जानना चाहिए। और इंडक्शन के बाद फिर आप बैंक में ज्वाइन करते हो। लेकिन किसी किसी केस में जैसे आप, मैं सीनियर ऑफिसर के लिए हायर हुआ हूँ तो मेरा इंडक्शन के बाद बैंक में ज्वाइनिंग नहीं हुआ। मेरा सीनियर ऑफिसर के रोल के लिए एक और इंडक्शन मुझे उसका मेल आया और मुझे पाँच दिन वो इंडक्शन करना है, मे बी शायद उसके बाद ज्वाइनिंग हो। तो मेरा तीसरा दिन आज ख़त्म हुआ है, मेरा फर्स्ट हाफ में ही ख़त्म हो गया था, मेरे सारे टेस्ट कंप्लीटेड थे, सब कुछ कंप्लीटेड था, तो मुझे लीव करने के लिए बोला गया। अगर आपका कंप्लीट नहीं होता है तो आपको वो लोग वहाँ पे फिर से वीडियोस दिखाएंगे और आपको वो कंप्लीट करना पड़ता है मॉड्यूल। तो ये था गाइस आपका इंडक्शन के बारे में कि आईसीआईसीआई बैंक में इंडक्शन प्रोग्राम में क्या होता है, कैसे क्या होता है, कितने दिन का होता है और इसके बाद आप कैसे बैंक ज्वाइन करते हो। तो मेरा अभी और इंडक्शन चल रहा है क्योंकि मैं सीनियर ऑफिसर पोस्ट के लिए हायर हुआ था, तो मेरा अभी कुछ और भी इंडक्शन चलेंगे, तो मैं आपको नेक्स्ट अपडेट देता रहूँगा कि उस प्रोग्राम में क्या होता है। तो मेक श्योर कि आप चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, तो आगे आने वाली सारी अपडेट आपको मिलती रहेंगी आईसीआईसीआई बैंक से। Thank you so much दोस्तों, जय हिंद।